अस्सलाम वालेकुम वेलकम आप सभी का इस नई वीडियो में। तो आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं JKBOPEE BSc nursing, BSc paramedical और बीएससी टेक्नोलॉजी कोर्सेज के एप्लीकेशन फॉर्म्स जो 2024 के हैं उनके बारे में हम बात करेंगे। यानी कि बीएससी नर्सिंग के आपके एप्लीकेशन फॉर्म कब तक आ जाएंगे, कब से कब तक आपके एप्लीकेशन फॉर्म लग सकते हैं और उसके साथ साथ आपका इंट्रेंस जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है वो कब तक यहाँ पे हो जाएगा। कुछ टेंटेटिव डेट्स मैं आपको आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और उसके साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप दोनों ज्वाइन कर देना, दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और जान लेते हैं यहाँ पे बीएससी नर्सिंग के एडमिशन की डेट्स के बारे में। तो देखिए आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म्स हैं वो तो यहाँ पे जल्दी आ जाएंगे, आगे मैं डेट्स आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आप लोगों का जो है वो 2024 का कैलेंडर JKBOPEE जारी करेगी, जिस कैलेंडर में अपकमिंग जो भी एंट्रेंसेज या जो भी एडमिशन JKBOPEE के थ्रू होने वाले हैं उनकी बाज़ाब्ता सारी की सारी डेट्स यहाँ पे आप लोगों की मैंशनड होंगी। वो यहाँ पे काफ़ी जल्दी आपके आ जाएगा, लेकिन हम इस वीडियो में टेंटेटिव डेट्स आपको पहले ही बता के रखेंगे। और उसके साथ साथ आप लोग जो अभी ट्वेल्थ में मतलब पढ़ रहे हैं तो उनका भी यहाँ पे अभी मार्च में एग्जाम होने वाला है, तो वो अपना ट्वेल्थ का भी कर रहे होंगे और साथ में ही आप अलेवंथ का भी देख लें, उसका भी अगर आपको हो सकता है, नहीं तो ट्वेल्थ अभी आप अच्छे से पढ़ लो और उसके बाद उसके बाद जब आपका एग्जाम हो जाएगा आफ्टर that फिर आप अलेवंथ का भी अच्छी तरह से पढ़ना। और उसके साथ साथ प्रिपरेशन में आप जब एन के हिसाब से ही पढ़ना, कोई स्पेसिफिक बुक्स वगैरह जो एमसीक्यू बुक्स आती हैं उनसे ज़्यादा आप पढ़ना नहीं, आप एन के बेस पर पढ़ना, क्योंकि पेपर आपका जो है वो एन के बेस में ही आता है और डिटेल में आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यानी कि आपको कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, न कि रट्टा मारा हुआ होना चाहिए। डिटेल में आप पढ़िए और आपका स्कोर भी अच्छा यहाँ पे आ जाएगा। अब अपने टॉपिक पे आ जाते हैं और जान लेते हैं यहाँ पे आपके 2024 की डेट्स के बारे में। तो देखिए आप सभी ने देखा हमारा जो JkBose का सेशन है वो यहाँ पे मार्च में शिफ्ट हो गया है और मार्च में यहाँ पे आपके एग्जाम होने वाले हैं। डेट शीट भी आप लोगों की आ चुकी है। इस बीच अगर हम 2024 के एडमिशन प्रोसेस JKBOPE की बात करें तो 2024 के आप लोगों के जो एप्लीकेशन फॉर्म्स होंगे वो यहाँ पे आपके अप्रैल के पहले हफ्ते में आ जाएंगे, यानी कि 10 अप्रैल से पहले पहले JKBOPE 2024 के एडमिशन की प्रोसेस, रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस जो आप लोगों की है वो स्टार्ट करेगी। अगर 10 अप्रैल से पहले पहले फॉर्म आ जाते हैं तो एंडिंग अप्रैल तक आप लोगों के जो एप्लीकेशन फॉर्म्स की प्रोसेस है वो यहाँ पे चलेगी। इस बीच अभी आपका तो रिजल्ट आया नहीं होगा या हार्ड जोन एरिया वाले कैंडिडेट जो एग्जाम दे रहे होंगे उसका कोई इशू नहीं है, आपका रिजल्ट आया नहीं है उसका भी कोई इशू नहीं है। अगर आप एग्जाम भी दे रहे हैं तो भी कोई इशू नहीं है, आपको फॉर्म सबमिट कर देना, वन थाउजेंड फी भी पे करनी है और रिजल्ट का स्टेट्स आपका अवेटिंग में रखना है, यानी कि अभी हमारा रिजल्ट आया नहीं है, अपेयरिंग में रखना है, यानी कि ट्वेल्थ में अपियर हम हुए हैं उसका बाज़ाब्ता आपको वहाँ पे ऑप्शन दिया जाएगा। आप लोगों के रिजल्ट का वेट नहीं किया जाएगा, रिजल्ट आपका जो वो मई जून में आ जाएगा, उतना वेट आपका नहीं किया जाएगा। आपके फॉर्म आ जाएंगे, आपको भरना है, भले ही रिजल्ट नहीं आया है, स्टेट्स अपने अपीयरिंग में आप रखेंगे और अपना फॉर्म और फर्दर की जो डिटेल्स हैं वो डाल के फी वगैरह आप सबमिट कर देंगे। और उसके बाद लगभग अप्रैल के एंड तक या मई के पहले हफ्ते तक आप लोगों की एडमिशन की प्रोसेस चलेगी। लगभग बीस से पच्चीस दिन तक जो है वो आपके एप्लीकेशन फॉर्म्स वगैरह चलते रहेंगे और उसके बाद मई के एंड वीक तक आप लोगों का जो है वो रिजल्ट भी डिक्लेयर हो जाएगा और उसके साथ साथ आप लोगों का जो है वो ट्वेल्थ का भी क्लियर हो जाएगा। अगर ना भी हुआ तो भी कोई इशू नहीं है, यानी कि इन शॉर्ट वर्ड रिजल्ट का और JKBOPE के फॉर्म्स का कोई कनेक्शन नहीं है। आपका रिजल्ट अगर मतलब एग्ज़ाम तक भी नहीं आता तो भी बोपी आपका एग्ज़ाम करेगी और उसके बाद आपको काउंसलिंग तक रिजल्ट हुआ आना चाहिए, उससे पहले कोई इशू नहीं है। उसके बाद क्या होगा कि लगभग मई के एंड तक जो है वो आप लोगों का यहाँ पे एडमिट कार्ड्स वगैरह देखा जाएगा और उसके साथ साथ आपको करेक्शन विंडो भी उसमें ओपन हो जाएगा तीन से चार दिन के लिए, जिसमें अगर आपको अपने एप्लीकेशन फॉर्म में कोई करेक्शन वगैरह करनी है तो आप उसमें कर सकते हैं, वो भी विंडो ओपन हो जाएगा उसके लिए। उसके बाद लगभग आपका जून दूसरे हफ्ते तक यानी कि पंद्रह जून से पहले पहले आप लोगों को जो है वो यहाँ पे JKBOPEE आप लोगों का एंट्रेंस जो है वो कंडक्ट करेगी। पंद्रह से बीस जून तक तो डेफिनेटली हो ही जाएगा आप लोगों का एंट्रेंस कंडक्ट। पंद्रह से बीस जून से मेरे ख्याल से पंद्रह जून के आसपास ही आप लोगों का एंट्रेंस जो है वो JKBOPEE कंडक्ट करेगी। और उसके बाद अगर आपका रिजल्ट उसके बाद आ जाता है ट्वेल्थ का, फिर उसके बाद फिर से आप लोगों को जो है वो करेक्शन विंडो ओपन रहेगी और उसके बाद आपको जो है वो दो से तीन दिन का टाइम दिया जाएगा, जिसमें आप अपनी ट्वेल्थ की मार्क्स वगैरह और ट्वेल्थ की जो डिटेल्स वगैरह आपको पेंडिंग थी वो वहाँ पर डालेंगे। और उसके बाद जब आपका एंट्रेंस कंडक्ट हो जाएगा, एंट्रेंस कंडक्ट होने के बाद लगभग एक महीने के बाद आप लोगों का जो है वो फिर रिजल्ट आ जाएगा। रिजल्ट में जो काफ़ी टाइम लगता है, लगभग एक से डेढ़ महीने का टाइम आपके रिजल्ट में लगता है। रिजल्ट आने के बाद फिर से आपका काउंसलिंग का प्रोसेस यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा और उसके साथ साथ काउंसलिंग के प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद वो तो ऑनलाइन ही आप लोगों की काउंसलिंग रहेगी। फिर आपको जो है वो सिलेक्शन लिस्ट आ जाएगी एक महीने तक। फिर उसके बाद आप लोगों का जो है एडमिशन का प्रोसेस चलेगा। फिर अगर एडमिशन की प्रोसेस जल्दी हो जाती है तो आपकी काउंसलिंग के दो से तीन राउंड यहाँ पे हो जाएंगे। फिलहाल आपकी जो एडमिशन की प्रोसेस है उसे स्टार्ट होने से पहले आप लोगों का 2024 का जो एकेडमिक कैलेंडर है वो जारी हो जाएगा। लगभग वो आपका फरवरी के पहले हफ्ते में आ जाएगा और उसमें आपकी सारी डेट्स वगैरह टेंटेटिव डेट्स मेंशन होंगी। <clears throat> उसी के अकॉर्डिंग आपका 2024 का जो एडमिशन का प्रोसेस है वो यहाँ पे चलेगा। तो इस वीडियो में मैंने आपको सारी डेट्स डिटेल में समझा दी। कोई डाउट होगा कमेंट सेक्शन में पूछ सकते।